जय है शरी राम दोस्तों मेरे धर्माचरान चैनल में सभी भक्तों को शरी राम चंदर जी के जनम दिन की बहुत-बहुत बधाईयां शरी राम चंदर जी कह जनम 4 मास की शुक्ल पश् automated की नवमी तिथी को अ योध्या में राज़ादस्त के यहा हुआ था राम नवमी के बारे में अलग-अलग मानेता हैं का जाता है कि एक बार भगवान शिवसे पार्वती ने पूझा भगवान राम कौन हैं? बोले नाथ ने कहा राम विश्नु भगवान के सात्वे अफ्तार हैं प्रत्थिपर श्री राम मर्यादब प्रुशुत्तम तथा नयाय के देवता के रूप में पूझे जाते हैं पार्वती ने आशारे से पूझा प्राणात विश्नु जी की मनुश्य का रूप लेकर प्रत्थिपर क्यों आना पड़ा? तब भोले नात ने कहा देवी एक बार जलंधर की पत्नी व्रंदा ने भगवान को श्राप दे दिया था कि आपको मनुशय योनी में जनम लिना पड़ेगा तब भगवान विश्नु ने छल से व्रंदा का सतीत्व भंग किया था कुछ का कहना है कि राजा प्रताप, भान, अरीमर्दन और धर्म रुची रिश्यों को शाप था ये तीनों रावन, कुम्बकरण और विवीशन बने जब रावन आदी राक्षसों ने प्रिजाप पर अत्यधिक अत्याचार शुरू कर दिया तब धर्म की रक्षा के लिए उन्हें मनुश्य रूप में जनम लेना पड़ा था फिर भगवान शिव ने कहा राम जनम के हेत वनेका, परम विचेत्र एक ते एका जब जब होए धर्म की हानी, बाड़े असुर अधम अभिमानी तरप्रभू धरी विविद सरीरा, हरें किर्पानिदी सज्जन फीरा यही राम की अतार का कारण है इस दिन राम दरवार की तस्वीर पर गंगाचल छड़क का रोली चावल से तिलक कर फूल समर्पित करें उन्हें हलवा चना पोड़ी का भोग लगाएं राम रक्षा इस्रोत का पाठ करें राम चरित मानस का पाठ करें इस दिन भगवान राम और सीता की सालगिरे बड़े ही धूम धाम से मनाई जाती है मंदिरों को खूब सजा जाता है इस दिन लौकी का सेवन गौ मास के बराबर माना जाता है कुछ इस राम नौमी का वरत करते हैं इसे घर में सकारात्मा कूर्जावे मनुवांसित फ़लों की प्रात्ती होती है अपनी शम्ता के अनसा गरीबों में फल या भोजन जरूर बाटे है क्योंकि राम जी तो बहुत क्रपालू और दयावान है शिरी राम चन्र क्रपालू भजमन अरण भव भयोदारूणम नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पद कंजारूणम राम इस तोती का पाट करें यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जै शिरी राम जरूर लिखें तथा सब्सक्राइब करके ब